तो आज हम बोर्ड की परीक्षा में किस तरह के प्रश्न आते हैं, प्रश्न पत्र का स्वरूप कैसा होता है, इसके बारे में देखेंगे। तो आपको जो प्रश्न पत्र मिलेगा उसमें पंद्रह मिनट प्रश्न पत्र को पढ़ने के लिए दिया जाएगा। अब चलिए प्रश्न पत्र के स्वरूप पे चर्चा करते हैं। जो प्रश्न पत्र में पहला प्रश्न होगा वह आपके हिंदी गद्य साहित्य पर आधारित होगा। इसके पांच खंड होंगे, एक एक अंक के। तो पहले प्रश्न को देखते हैं। इसमें पहला जो खंड है, पहले प्रश्न का, सही कथन को आपको पहचान करके लिखना है। निम्नलिखित कथनों में से कोई एक कथन सही है, उसे पहचान कर लिखिए। इसके चार विकल्प दिए गए हैं। पहला है डॉक्टर रामविलास शर्मा, जाने माने आलोचक हैं। दूसरा पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी, प्रसिद्ध नाटककार हैं। तीसरा भारतीय संस्कृत के लेखक डॉक्टर रामधारी सिंह दिनकर हैं। चौथा चिंतामणि निबंध के लेखक वियोगी हरि हैं। अब इन चार कथनों में से आप सही कथन पहचान करके लिखेंगे। ये नहीं कि पहले का क करके आपने उसका एक या दो तीन चार नंबर डाल दिया, नहीं, आप पूरा उत्तर लिखें ताकि परीक्षक को जांचने में सुविधा हो। पहले का दूसरा जो खंड है ख, निम्नलिखित कृतियों में से किसी एक कृति के लेखक का नाम लिखिए। यहाँ भी आपको चार कृतियाँ दी गई हैं, चार में से किसी एक कृति के लेखक का नाम लिखना है, एक अंक का होगा। पहले का ग, जंजीरें और दीवारें किस विधा पर आधारित रचना है। यहाँ पर आपको चार विकल्प दिए गए हैं, चार विकल्प में से सही विकल्प को आप पहचान करके लिखेंगे। संस्मरण, यात्रा साहित्य, आत्मकथा, कहानी, इन चारों में से किस विधा पर आधारित है यह आपको लिखना है। घ, कंकाल किस विधा की रचना है। यहाँ भी आपको चार विकल्प दिए गए हैं, उपन्यास, कहानी, नाटक, आत्मकथा। इन चारों विकल्पों में से जो सही विकल्प है उसे आप लिखेंगे कि कंकाल किस विधा की रचना है। अंग, क्या भूलूं क्या याद करूं किस विधा की रचना है। यहाँ भी आपको चार विकल्प दिए गए हैं, चारों विकल्पों में से आप सही विकल्प का सही विधा का नाम लिखेंगे। इस तरह से पहला प्रश्न पाँच अंकों का पांच खंडों में बटा हुआ है, वह आपका पूर्ण होता है। फिर जो दूसरा प्रश्न होगा वह भी पाँच अंक का होगा, वह पद्य साहित्य पर आधारित होगा। उसके तीन खंड हैं, दो दो अंक के दो प्रश्न और एक अंक का एक प्रश्न। अब प्रश्नों को देखिए। क है प्रयोगवादी काव्य की दो विशेषताओं का उल्लेख कीजिए, यह आपका दो अंकों का है। ख, रीतिकाल की दो प्रमुख प्रवृत्तियों प्रवृत्तियाँ लिखिए, यह भी दो अंक का है। ग, छायावाद के किसी एक कवि का नामोल्लेख कीजिए, यह एक अंक का है। इस तरह से गद्य और पद्य साहित्य पर आधारित आपके प्रश्न पूर्ण होते हैं, पाँच पाँच अंकों के दो प्रश्न। अब जो तीसरा प्रश्न आपके प्रश्न पत्र में आएगा वह आपके गद्यांश से संबंधित होगा।
यह भी दो दो अंक के तीन प्रश्न होते हैं। अब जैसे यहाँ पर आपके गद्यांश का गद्यावतरण दिया हुआ है कि कुसंग का ज्वर सबसे भयानक होता है। यह केवल नीति और सद्वृत्ति का ही नाश नहीं करता, बल्कि बुद्धि का भी क्षय करता है। किसी युवा पुरुष की संगति यदि बुरी होगी तो वह उसके पैरों में बंधी चक्की के समान होगी, जो से, जो उसे दिन दिन औनत के गड्ढे में गिराती जाएगी, और यदि अच्छी होगी तो सहारा देने वाली बाहु के समान होगी, जो उसे निरंतर उन्नति की ओर उठाती जाएगी। यह आपका गद्यांश है। अब इस पर आधारित तीन प्रश्न होंगे। पहला क्या है? उपर्युक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। दूसरा प्रश्न है, गद्यांश के रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। यानी जिस पंक्ति के नीचे लाइन लिखी है, लाइन खींची गई है, उस पंक, उन पंक्तियों की आपको व्याख्या करनी है। तीसरा प्रश्न है, कुसंग का व्यक्ति के जीवन पे क्या प्रभाव होता है या कुसंग और अच्छी संगति में क्या अंतर है। इस तरह से तीन प्रश्न दो दो अंक के होंगे आपके गद्यावतरण से, गद्य खंड से। अब आइए जो चौथा प्रश्न आपका है वह पद्य खंड से आधारित होगा, पद्यांश पे आधारित होगा। यहाँ पर एक अंक आपका उसके संदर्भ के लिए, चार अंक व्याख्या के लिए और एक अंक काव्यगत सौंदर्य के लिए। इस तरह से पद्यांश भी छः अंकों का, गद्यांश भी छः अंकों का। गद्यांश में दो दो अंक के तीन प्रश्न और पद्यांश में एक अंक संदर्भ, चार अंक व्याख्या, एक अंक काव्यगत सौंदर्य के लिए। अब यहाँ पर दिया हुआ है, बुरो बुराई जो तजे तो चित खरो डरात, ज्यो निकलंक मयंक लखे गनय लोग उत्पात, स्वार्थ सोकृत न श्रम वृथा, देख विहंग विचार, बाजी पराए पानी पर तू पच्छिनु न मारी। अब यहाँ पर आपको इन पंक्तियों को देखना है कि इस कवि कौन है, किस आपके पाठ्यक्रम के किस पाठ से लिया गया है और इन पंक्तियों में कवि क्या कहना चाहते हैं। उसके बाद आप व्याख्या करेंगे, फिर आप उसके काव्यगत सौंदर्य को लिखेंगे, यानी कि कवि ने उन पंक्तियों में विशेष रूप से किसके बारे में बताया है, रस, अलंकार, छंद आदि के बारे में आप बताएंगे। अब यहाँ पे दो पद्यांश दिए गए हैं, क तो बुरो बुराई जो तजे और ख क्या है, निर्भय स्वागत करो मृत्यु का, मृत्यु एक है विश्राम स्थल, जीव जहाँ से फिर चलता है, धारण कर नौ जीवन संबल, मृत्यु एक सरिता है जिसमें श्रम से कातर जीव नहाकर फिर नूतन धारण करता है काया रूपी वस्त्र बहाकर। तो यहाँ क और ख इन दोनों में से किसी एक का संदर्भ, उसकी व्याख्या और काव्यगत सौंदर्य को आप लिखेंगे। तो यह चौथा प्रश्न पूर्ण होता है। पांचवा प्रश्न जो आपका होगा, इसके दो खंड होंगे, क और ख।
एक में खंड क में लेखक का जीवन परिचय देना होगा और एक अंक होगा लेखक की रचना के लिए। इस तरह से तीन अंकों का प्रश्न होगा। अब यहाँ पे तीन आपको दिए गए हैं, जयशंकर प्रसाद, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, रामचंद्र शुक्ल। इन तीनों में से किसी एक लेखक का जीवन परिचय आप लिखेंगे और उनकी एक रचना का आप नाम लिखेंगे। इस तरह से तीन अंकों का यह प्रश्न होगा। और उसी पांचवें प्रश्न का जो दूसरा खंड है वह कवि के जीवन परिचय पर आधारित होगा। यह भी तीन अंकों का होगा। जैसे पहला इसमें दिया गया है तुलसीदास, दूसरा श्याम नारायण पांडे, तीसरा माखनलाल चतुर्वेदी। इन तीनों कवियों में से किसी एक कवि का आप जीवन परिचय लिखेंगे और उनकी एक रचना का नाम लिखेंगे। इस तरह से यह तीन अंकों का प्रश्न पांचवें का ख होगा। अब छठवां प्रश्न आता है। छठवां प्रश्न जो है वह आपके संस्कृत के खंड पर आधारित होगा। यहाँ पर आपके संस्कृत वाला हिंदी विषय में जो संस्कृत खंड है उसके किसी पाठ का अंश दिया होगा और उस अंश की संदर्भ के साथ आपको हिंदी में अनुवाद करना होगा और यह चार अंकों का प्रश्न होगा। अब जैसे यहाँ पे दिया हुआ है, विश्वस्य स्रष्टा ईश्वरः एक एव इति भारतीय संस्कृतेः मूलम। विभिन्न मतावलंबिनः विविधैः नामभिः एकम् एव ईश्वरं भजन्ते। अग्नि, इंद्र, कृष्ण, करीम, राम, रहीम, जिन्न, बुद्ध, ख्रिस्त, अल्लाह इत्यादीनि नामानि एकस्य एव परमात्मनः सन्ति। तम एव ईश्वरा ईश्वरं जनाः गुरु इत्यपि मन्यन्ते। अतः सर्वेषां मतावलंबिनां समभावः सम्मानश्च अस्माकं संस्कृतेः संदेशः। अब इस पाठ का आपको अनुवाद करना है हिंदी में और संदर्भ लिखना है। या दूसरा उसी में सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु माँ कश्चित् दुर्भाग भवेत्, या इसका अर्थ लिखना होगा, या तो श्लोक का अर्थ लिखना होगा या गद्यांश का अर्थ लिखना होगा। अब छठवां प्रश्न जो आता है, यह आपको एक याद किया हुआ श्लोक दो पंक्तियों का लिखना है। तो आप अच्छी तरह से किसी श्लोक को अच्छी तरह से लिख करके अच्छी तरह से याद कर लें ताकि दो अंकों का वह आप आसानी से प्रश्न हल कर सकें। सातवें प्रश्न का जो ख खंड है उसमें आपको संस्कृत में प्रश्न पूछा जाएगा, उसका उत्तर भी संस्कृत में देना होगा। दो प्रश्नों को करना होगा, एक एक अंक के दो प्रश्न होंगे। अब यहाँ पर आपको चार प्रश्न पूछे गए हैं, चार में से दो प्रश्नों के उत्तर देने हैं। पहला प्रश्न है, वाराणसी नगरी केषां संगम स्थली अस्ति।
अब प्रश्न का उत्तर देते समय संस्कृत में जो प्रश्न पूछे जाते हैं उसका एक आसान सा तरीका, जहाँ प्रश्नवाचक शब्द लगा हुआ है उसे हटा करके वहीं पर हम उत्तर को रख देते हैं। अब जैसे पहला प्रश्न पूछा जा रहा है, वाराणसी नगरी केसाम संगम स्थली अस्ति, तो यहाँ पे प्रश्नवाचक शब्द क्या है? केसाम। इसी जगह पर आपको उत्तर को रख देना है, आसानी से प्रश्न का उत्तर पूर्ण हो जाएगा। दूसरा प्रश्न क्या है? प्रहेलिका या किम उत्तरम आसीत। यहाँ भी प्रश्नवाचक शब्द क्या है? किम। उस किम की जगह आपको उत्तर लिख देना है। तीसरा, भारतीय संस्कृति कीदृशी अस्ति। चौथा, गीताया कः संदेशः। इस तरह से चार प्रश्नों में से आप दो प्रश्नों का उत्तर देंगे। अब जो आठवां प्रश्न है उसके तीन खंड होंगे दो दो अंक के, रस, छंद और अलंकार। दो अंक का रस से संबंधित प्रश्न होगा, दो अंक का छंद से संबंधित प्रश्न होगा और दो अंक का अलंकार से संबंधित प्रश्न होगा। अब आठवीं का क क्या है? हास्य रस अथवा करुण रस की परिभाषा उदाहरण सहित लिखिए। तो यहाँ आपको हास्य रस की परिभाषा लिखना है या करुण रस की परिभाषा लिखना है। जिस रस की आप परिभाषा लिखेंगे उसी रस का आप उदाहरण भी प्रस्तुत करेंगे। ख, रोला अथवा सोरठा की परिभाषा सोदाहरण लिखिए। यहाँ भी आपको रोला या सोरठा छंद की परिभाषा लिखेंगे और उसका उदाहरण देंगे। दोनों को नहीं करना है, केवल एक को, अथवा यानी या। आठवें का ग, रूपक अथवा उपमा अलंकार की परिभाषा लिख करके उसका उदाहरण भी दीजिए। इस तरह से छः अंकों का आठवां प्रश्न आपका होगा। अब नवें प्रश्न पे आते हैं। नवें प्रश्न में पांच खंड आप होंगे। जो पहला खंड होगा वह तीन प्रश्नों का हो, तीन अंकों का होगा। उसमें आपको उपसर्ग पर आधारित होगा। तो जो पहला खंड है नवें प्रश्न का, निम्नलिखित उपसर्गों में से किन्हीं तीन के मेल से एक एक शब्द बनाइए। ये आपको उपसर्ग दिए गए हैं, छह उपसर्ग दिए गए हैं। इन छह में से आपको तीन उपसर्गों का प्रयोग करना है और उनका प्रयोग करके एक शब्द बनाना है। यानी एक उपसर्ग से एक शब्द एक अंक का, तीन उपसर्ग के मेल से तीन शब्द तीन अंकों के आप बनाएंगे। नवें प्रश्न का जो दूसरा खंड है ख, वो प्रत्यय से संबंधित है और यह भी दो अंक का होगा, एक एक अंक का। दो प्रत्ययों का प्रयोग करके एक एक शब्द बनाइए। यहाँ भी आपको छह प्रत्यय दिए गए हैं, छह में से दो प्रत्यय का प्रयोग करके एक एक शब्द बनाएंगे और वह एक एक अंक का होगा।
नौवें प्रश्न का जो तीसरा खंड है ग, वह समास से संबंधित है। इसमें आपको समास का विग्रह करना है, विग्रह मतलब अलग करना, और समास का नाम लिखना है। यहाँ पर आपको चार समास दिए गए हैं, चार में से दो का विग्रह करना है और उनका नाम लिखना है, और यह दो अंक का प्रश्न होगा। नवे का जो घ है वो तत्सम रूप लिखना है आपको। यहाँ भी आपको छः दिए गए हैं, छः में से दो का तत्सम रूप बताना है। गेहूँ, धान, नखत, कंधा, हल्दी, बाती, इन छः में से दो का आप लिखेंगे और दो अंकों का प्रश्न होगा। नवें प्रश्न का जो पांचवा खंड है ग, यह पर्यायवाची से संबंधित है। यहाँ आपको दो शब्द के दो पर्यायवाची लिखने हैं और एक एक अंक का मिलाकर के दो अंक का होगा। यानी एक शब्द का जो दो पर्यायवाची आप लिखेंगे एक अंक का होगा और आपको दो शब्द के दो दो पर्यायवाची लिखने हैं। यहाँ पे छह विकल्प आपको दिए गए हैं, अश्व, कामदेव, पृथ्वी, मेघ, जल, वायु। इन छह में से दो शब्द के पर्यायवाची आप लिखेंगे। अब आते हैं दसवें प्रश्न पे। दसवां जो प्रश्न है वह संधि का है। यहाँ आपको संधि करनी है और संधि का नाम लिखना है। अब इसमें दो संधि करनी है और दिए गए हैं चार, जैसे अतिधन आचार, प्रतिधन एक, प्रतिधन उपकार, इतिधन अत्र। इनमें से किन्हीं दो की संधि आप करेंगे और संधि का नाम लिखेंगे। इस दसवें प्रश्न का जो ख है, यहाँ आपको शब्द रूप से संबंधित प्रश्न है और यह भी दो अंकों का होगा। अब जैसे दिया है मधु अथवा नदी, इनमें से किसी एक का आप रूप पंचमी विभक्ति द्विवचन में लिखेंगे और फल अथवा मति पंचमी विभक्ति द्विवचन में लिखेंगे। एक एक अंक का ये होगा। अब इस नवें प्रश्न का जो ग खंड है वह जो है धातु रूप से संबंधित है। यहाँ आपको धातु बताना है, लकार बताना है, पुरुष बताना है, वचन बताना है और यह दो अंक का होगा। अब जैसे यहाँ पे पठामी, हसेयम, हसे, तीन शब्द दिए गए हैं, इनमें से आप किसी एक का, जैसे आपने पठामी को लिया तो आप बताएंगे कि यह पठामी किस धातु का रूप है, किस लकार का रूप है। लकार आप जानते हैं, लट लकार, लोट लकार, लिट लकार, विधिलिंग लकार। और फिर आपको पुरुष बताना है, पुरुष भी आप जानते हैं, प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष। उसके बाद आपको वचन बताना है, वचन भी तीन होते हैं, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। तो आप यहाँ बताएंगे किस धातु का है, लकार क्या है, पुरुष क्या है, वचन क्या है। और घ आपका आता है वाक्य का संस्कृत में अनुवाद करना है। कितने वाक्यों का? दो वाक्यों का। पहला, सदा सत्य बोलना चाहिए। दूसरा, वाराणसी गंगा तट पर स्थित है। तीसरा, वह दिल्ली गया। चौथा, छात्र मैदान में खेलते हैं। अब इन चारों वाक्यों में से किन्हीं दिन दो वाक्यों का आप अनुवाद करेंगे संस्कृत में। ग्यारहवां जो आपका प्रश्न है वह निबंध है। निबंध किसी भी विषय पे पूछा जा सकता है, जैसे और एक जो है तत्कालीन समस्या से भी संबंधित होता है। अब यहाँ पे दिया गया है यातायात की समस्याएं एवं उनका निराकरण, सारे जहाँ से अच्छा हिंदोस्तां हमारा, राष्ट्रीय एकता का महत्व, बाढ़ का विनाशकारी दृश्य, पर्यावरण प्रदूषण, समस्या एवं रोकथाम। इन पांच शीर्षक में से किसी एक विषय पर आप निबंध लिखेंगे। और जो बारहवां और अंतिम प्रश्न है वह आपके खंड काव्य पर आधारित प्रश्न होगा। जैसा कि आप जानते हैं, आपके बनारस जिले में तुमुल खंड काव्य पढ़ाया जाता है और आपको तुमुल खंड काव्य से दो प्रश्न पूछे गए, दो में से एक का उत्तर देना है। पहला प्रश्न क्या है? तुमुल खंड काव्य की जिस घटना ने आपको प्रभावित किया हो उसका वर्णन कीजिए, या तुमुल खंड काव्य के आधार पर लक्ष्मण का चरित्र चित्रण कीजिए। यह आपके प्रश्न पत्र का स्वरूप है, तो आप इसको अच्छी तरह से देख करके अभ्यास।